आइए जानते हैं आज के पहला महा उपाय। क्या शादी नहीं हो रही है? बार बार प्रॉब्लम आ जाती है। जब भी लड़का देखने जाएं उससे पहले ये उपाय करें। स्फटिक पारद या पीतल से बने गणेश जी की मूर्ति लें। इसे पीतल की थाली में रखकर घर की वेस्ट डायरेक्शन की ओर स्थापित करें। गणेश जी पर जल, चंदन, अक्षत, फूल, दूर्वा और धूप दीप से पूजा करें। जब अच्छे से आपकी पूजा हो जाए तो आपको ओम नमः या फिर ओम गण गणपति नमः इसका भी जाप कर सकते हैं। इसका जाप करते हुए 21, 51 या 108 दूर्वा चढ़ाएं और भोग में दो मोतीचूर के लड्डू चढ़ाएं। पूजा के बाद लड्डू बच्चों में बांट दें और गणेश जी को चढ़ाई दूर्वा लड़की के पिता जब भी लड़का देखने जाएं अपनी राइट जेब में रख कर जाएं। देखिए कैसे काम बनेंगे। अब आपको आज का दूसरा महा उपाय क्या है ये बता देती हूँ। सवाल ये है कि क्या बार बार कोई बुरी नज़र लगने में सफल हो जाता है, आपको नज़र लग जाती है? शनिवार या रविवार को एक पुराना झाड़ू, चप्पल या सैंडल लें। इनमें से जो चीज़ लें उसे सात बार क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जिसे बुरी नज़र लगी है उसके ऊपर से घुमा दें। फिर उस झाड़ू, चप्पल या सैंडल को 21 बार ज़मीन पर पटकें। फिर इसे सुनसान जगह पे छोड़ आएं। बुरी नज़र से बचाव होगा। आइए बात करते हैं आज के तीसरे महा उपाय की। सवाल क्या है, ध्यान से सुनिए। क्या घर में लक्ष्मी की कृपा सदा पाना चाहते हैं? एक लाल रंग की थैली में केसर की दो कलियां और थोड़े से गेहूं डालकर घर के मंदिर में रख दें। जब गेहूं पिसवाने जाएं या बाजार से आटा खरीद कर घर आएं तो तुलसी के ग्यारह पत्ते और थैली का सामान गेहूं में मिला दें। ध्यान दें, आटा केवल सोमवार या शनिवार को ही पिसवाएं। थैली को दोबारा यूज़ कर सकते हैं। घर में लक्ष्मी जी की हमेशा कृपा बनी रहेगी। आइए आज के चौथे महा उपाय को जान लेते हैं। क्या चेहरे पर मुहासे बहुत हैं जिसे ठीक करना चाहते हैं? थोड़ी सी नीम की पत्तियां, थोड़ी सी गुलाब की पंखुड़ियाँ और गेंदे के फूल की पंखुड़ियाँ, इन सबको किसी बर्तन में रखें। इसमें थोड़ा सा पानी डालकर तब तक उबालें जब तक इन सब का एसेंस पानी में ना आ जाए। ठंडा होने पर इन सबको अच्छी तरह से मसल लें। इस मिक्सचर को किसी बोतल में भरकर रख लें। कुछ दिन लगातार इस मिक्सचर को कॉटन से अपने पिंपल्स पर लगाएं, चेहरे के मुहासे कम होने लगेंगे। अब आज का पांचवा महा उपाय क्या है आपको ये बताते हैं। सवाल क्या है, ध्यान से सुनिए। क्या पत्नी के साथ रिश्ते अच्छे नहीं चल रहे? गोरोचन में पानी मिलाकर पेस्ट बनाएं। इस पेस्ट से भोजपत्र पर किसी भी पेड़ की टहनी से इस यंत्र को बनाएं। इसे फोल्ड कर कर गोल्ड, सिल्वर या तांबे के लॉकेट में रखकर किसी भी धागे से हस्बैंड या वाइफ दोनों में कोई भी गले या किसी भी बाजू में पहने। ये उपाय पति को करना होगा।